दोस्तों, जो हमारा अगस्त महीने का Monthly Current Affairs का नोट्स है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला नोट्स, इसी नोट्स का एक सेक्शन है जिसमें कि हम लोग जो टॉपिक वाइज क्वेश्चंस होते हैं उसमें से हम लोग वो वाला क्वेश्चन करेंगे जिसमें कोई नेम चेंज होता है। सरकारें आती हैं और कुछ नेम चेंज करती हैं, साथ ही साथ में एक क्वेश्चन होते हैं जिसमें कि आ, कोई चीज़ पहली बार हो रही होती है, यानी कि फर्स्ट इन इंडिया, भारत में पहली बार या फिर पूरे विश्व में पहली बार। तो ये दोनों प्रकार के क्वेश्चंस को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो दोस्तों, पहला प्रश्न बनेगा नेम चेंज को लेकर कि हाल ही में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश सरकार ने चंबल प्रोग्रेस वे का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा कर दी है? तो आंसर हो जाएगा Atal Bihari Vajpayee. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मध्य प्रदेश सरकार ने चंबल प्रोग्रेस वे, जिसको पहले चंबल एक्सप्रेस वे के नाम से जाना जाता था, फिर उसका नाम कर दिया गया था चंबल प्रोग्रेस वे, तो चंबल प्रोग्रेस वे का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर कर दिया गया है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप चंबल एक्स प्रोग्रेस वे देख सकते हैं, इस तरफ अटल बिहारी वाजपेयी जी का फोटो आपको दिख रहा है और इसमें लिखा है चंबल प्रोग्रेस वे का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर कर दिया गया है। ये जो प्रोग्रेस वे है ये राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तीनों राज्यों को जोड़ने वाला six lane Chambal progress way है, जिसका नाम चेंज किया गया है। साथ ही साथ में आप लोग अगर इस नोट्स का PDF free में लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। चैनल का नाम है टारगेट Study IQ, नाम से सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य में स्थित मडुआ डी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस करने की घोषणा करी गई है? तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश यूपी में एक स्टेशन है बनारस के पास। जब भी आपको बनारस जाना होगा तो लोगों को मडुआ डी नाम के रेलवे स्टेशन पर उतरना पड़ता है, चूँकि वो बनारस के पास में पड़ता है। तो लोगों का डिमांड है कि चूँकि बनारस बहुत फेमस जगह है, इस वजह से इसको लोगों में कन्फ्यूज़न भी रहता है, तो इसको बनारस के ही क्यों स्टेशन पर ना कर दिया जाए, तो मडुआ डी रेलवे स्टेशन का नाम बनारस करने की घोषणा करी गई है। ये वो स्टेशन है मडुआ डी, जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही साथ में इस चीज़ की सहमति किसने दी है, तो गृह मंत्रालय की तरफ से इसको सहमति प्रदान कर दी गई है। देखो, इसके पीछे का गाइडलाइन क्या है, किसी भी चीज़ का, किसी भी स्टेशन का नाम, किसी भी ज़िले का नाम, राज्य का नाम चेंज किया जा सकता है। तो इसके लिए क्या होता है कि जो उस राज्य की सरकार जो होती है वो इसके लिए आवेदन करती है और इसमें एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से। अगर एमएचए की तरफ से किसी भी राज्य को स्टेशन का नाम, सिटी का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम चेंज करने का नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल जाए तो फिर उसका नाम चेंज राज्य वो कर सकता है।
साथ ही साथ में हाल ही में बदले गए स्टेशनों के नाम, इलाहाबाद स्टेशन का नाम प्रयागराज जंक्शन, इलाहाबाद सिटी का नाम प्रयागराज रामबाग, इलाहाबाद चियोकी का प्रयागराज चियोकी, प्रयाग घाट का प्रयागराज संगम, ये सभी नाम हैं जो कि हाल ही में चेंज किए गए हैं। अब हम लोग वो वाली चीज़ें करते हैं जिसमें कि कोई चीज़ पहली बार होती है या फिर पहली बार हो रही है, तो उसको लेकर क्वेश्चन करेंगे। तो भारत में कौन सा शहर लिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिला प्रतीक, महिला प्रतीकों, प्रतीक स्थापित करने वाला पहला शहर बन गया है? तो आंसर हो जाएगा मुंबई। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को समझो, इसमें क्या होता है कि जब भी आपने रोड क्रॉस कर रहे होगे तो आपने इस तरीके के साइनेज बोर्ड देखे होंगे और नॉर्मली इसमें ये शो करता है कि आपको चलना है और कब आपको खड़े होना है। तो अमूमन आपने देखा होगा कि इस साइनेज बोर्ड में हमेशा एक मेल कैंडिडेट की फ़ोटो होती है और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मुंबई ने इसमें महिला का यहाँ पर साइनेज बोर्ड लगा रखा है। तो option number B D Mumbai इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, अगस्त 2020 में किसने बुल डेक्स नाम से भारत का पहला बुलियन इंडेक्स लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा मल्टी कमोडिटी इंडेक्स। एमसीएक्स ने मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज एमसीएक्स ने बुलेडेक्स नाम से भारत का पहला बुलियन इंडेक्स लॉन्च किया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगस्त 2020 में टू ट्रिलियन डॉलर की मार्केट वैल्यू वाली पहली अमेरिकी कंपनी कौन बनी है? चूँकि ये भी पहली बार हुआ है, इस वजह से इस क्वेश्चन को यहाँ पर रखा गया है। तो अमेरिका की पहली कंपनी बनी है एप्पल, जिसका आईफोन आप लोग यूज़ करते हो। एप्पल कंपनी दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बनी है जिसने कि टू ट्रिलियन का मार्केट वैल्यू हासिल कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं टू ट्रिलियन का मार्केट कैप हासिल करने वाली अमेरिका की पहली कंपनी बनी है एप्पल। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि पूरे विश्व की पहली कंपनी कौन है टू ट्रिलियन को टच करने वाली, तो आंसर हो जाएगा सऊदी अरब की एक ऑयल कंपनी है सऊदी अरामको। वो दुनिया की पहली ऐसी कंपनी है जो कि टू ट्रिलियन को टच करी है। लेकिन अभी अगर इस समय बात करी जाए तो उसका मार्केट वैल्यू डाउन हो गया है और इस समय 1820 अरब डॉलर पर पहुँच चुका है। दूसरी कंपनी पूरी दुनिया की बनी है एप्पल, ठीक है। एप्पल कंपनी के बारे में एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। इसमें क्या है कि दो साल पहले की बात है, वो 2018 की। 2018 में इस कंपनी ने वन ट्रिलियन का आंकड़ा टच किया था और जिसको पहुँचने में लगभग इसको जब से ये बनी है लगभग सत्तर साल इसको लग गए हैं और मात्र दो सालों में, यानी कि 18 से 20, दो सालों में ही इसने वन ट्रिलियन का गेन हासिल किया है। तो ये इसका आपको याद होना चाहिए।
इसकी जो जो पूरी मार्केट वैल्यू है ये कई देशों की जो जीडीपी है उससे भी ज़्यादा है, जैसे कि रूस, Brazil, Italy, Canada, South Korea, अमेरि Australia, Spain, Mexico, तुर्की, ताइवान, यूएई, इन सभी देशों की जीडीपी से भी ज़्यादा है इसकी वैल्यूएशन। इसके बाद में है अगस्त 2020 में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों में कौन सा शहर पहले स्थान पर आया है? आंसर हो जाएगा इंदौर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि स्वच्छता सर्वेक्षण में इंदौर को पहला स्थान मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार फिर से इंदौर बना नंबर वन स्वच्छता सर्वेक्षण में। आपको बता दूं कि जो स्वच्छ-, स्वच्छता सर्वेक्षण का जो पहला संस्करण जारी किया गया था उस समय भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना था मैसूर। उसके बाद से लगातार पिछले, अ, तीन सालों से इंदौर पहले स्थान पर आ रहा है। ये चौथी बार है कि इंदौर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो 2017 में, 18 में, 19 में और 2020 में लगातार चौथी बार इंदौर को पहला स्थान मिला है। इस बार अगर देखा जाए तो पहले स्थान पर है इंदौर, दूसरे पर है सूरत, तीसरे पर है नवी मुंबई और चौथे पर है वाराणसी। आपको याद रखना है दूसरा स्थान भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो सूरत इसमें पहले, दूसरे स्थान पर आया है। इसके बाद में क्वेश्चन है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो कर्नाटक इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप लोग जानेंगे कि कर्नाटक के बारे में ये क्वेश्चन है, तो कर्नाटक के बारे में कुछ स्टैटिक जी के, उसका national park Anshi national park वहीं पर है, बांदीपुर, बैनर घा-, घाटा, कुद्रेमुख, नागरहोल, ये सभी कर्नाटक में नेशनल पार्क हैं। कर्नाटक के थर्मल पावर प्लांट्स कौन-कौन से हैं? रायचूर, बेल्लारी, ये वहीं पर हैं। कर्नाटक के यूनेस्को हेरिटेज साइट्स कौन-कौन सी हैं? Monuments of Hampi, monuments at Pata, a, Pattadakal और वेस्टर्न घाट्स, ये सभी कर्नाटक में स्थित हैं। कर्नाटक का स्टेट एनिमल है एशियन एलिफेंट, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर, स्टेट फ्लावर है लोटस और स्टेट ट्री है सैंडलवुड। ये भी एग्जाम में कभी-कभी अचानक से पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न बनेगा कि नीति आयोग के आकांक्षी जिलों की सूची में किस राज्य का बीजापुर जिला पहले स्थान पर आया है? तो छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। आकांक्षी जिलों की सूची में बीजापुर, छत्तीसगढ़ का बीजापुर पहले स्थान पर आया है। इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर है री भोई मेघालय का और बहराइच उत्तर प्रदेश का, ये तीसरे स्थान पर आया है। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अगस्त महीने का या फिर जनवरी से लेकर अगस्त का जो PDF है उसको परचेज कर सकते हैं। Thank you for watching this video.